नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि बीआरएस की नेता के कविता की मुश्किलें जो है वो लगातार बढ़ती नजर आ रही है। बीआरएस नेता के कविता को बड़ा झटका कोर्ट से लगा है, जहां पर उनकी जुडिशियल कस्टडी जो है वो और लंबे समय तक के लिए बढ़ा दी गई है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। अब आपको बता दें कि 21 जून तक अभी जेल में ही रहना पड़ेगा बीआरएस नेता के कविता को, और उनके खिलाफ सीबीआई ने आज याचिका भी जो है जो है खिलाफ चार्जशीट भी जो है दाखिल की थी और इस चार्जशीट को विचार करने के लिए अंडर कंसिडरेशन जो है कोर्ट ने रखा है और अब इसे लेकर 6 जुलाई को जो है वो अपना फैसला लेंगे। यानी साफ तौर पर बीआरएस नेता के कविता की मुश्किलें Delhi शराब घोटाले मामले में बढ़ती नजर आ रही है। के कविता को लेकर हाल ही फिलहाल में ED ने भी बड़ा खुलासा किया था, जहां पर बताया था कि के कविता ने किस तरीके से एक अहम रोल निभाया, एक ब्रिज का रोल निभाया साउथ ग्रुप और Delhi ग्रुप के बीच में। क्या है पूरा माजरा, विस्तार से समझिए। तो शराब नीति से जुड़े भ्रष्टाचार के मामले में सीबीआई ने भी पूरक आरोप पत्र दाखिल किया। सीबीआई ने राउज एवेन्यू कोर्ट में दाखिल आरोप पत्र में बीआरएस की नेता के कविता को आरोपित बनाया है, जहां से राउज एवेन्यू कोर्ट से के कविता को झटका लगा है। दरअसल कोर्ट ने उनकी न्यायिक हिरासत 21 जून तक बढ़ा दी है। अदालत कविता के खिलाफ सीबीआई द्वारा दायर आरोप पत्र पर 6 जुलाई को विचार करेगा। 15 मार्च ED ने कविता को किया था गिरफ्तार। आपको बता दें कि इस मामले में के कविता को ED ने 15 मार्च को गिरफ्तार किया था। इसी मामले में Delhi के पूर्व डिप्टी CM मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी 26 फरवरी 2023 को हुई थी। तब से वो न्यायिक हिरासत में जेल में है। ED का आरोप है कि कविता आबकारी नीति घोटाले के मुख्य साजिशकर्ता और लाभार्थियों में से एक थी। उन्होंने मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और मनीष सिसोदिया के साथ सौदा किया था। उन पर आबकारी लाइसेंस के एक बड़े हिस्से के बदले में aam aadmi party को 100 करोड़ रुपए की रिश्वत देने का आरोप है। आबकारी घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ED ने 21 मार्च को 2 घंटे की पूछताछ के बाद Delhi के मुख्यमंत्री और aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal को गिरफ्तार किया था। और फिलहाल लोकसभा चुनाव के लिए 1 जून तक की अंतरिम जमानत पर है। उन्हें 2 जून को फिर जेल जाना होगा। आबकारी नीति और इसकी आड़ में मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ED ने जो है के कविता के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी और इस चार्जशीट में उन्होंने हाल फिलहाल में बड़ा खुलासा किया था। इस चार्जशीट में आपको बता दें कि पता चलता है कि ED ने 1100 करोड़ के घोटाले का जो है जिक्र किया है कि कविता जो है 292.8 करोड़ रुपए के फर्जीवाड़े में शामिल थी। के कविता ने सरकारी अधिकारियों को रिश्वत दी और अब तक पहचानी गई कुल रकम 1100 यानी 1100 करोड़ रुपए है। इसमें से 292.8 करोड़ रुपए के अपराध पर इस अभियोजन शिकायत में विचार किया जा रहा है। चार्जशीट में यह भी कहा गया था कि कविता 292 यू राउंड फिगर में अगर हम बात करें तो 293 करोड़ के अपराध में शामिल है और इसमें से 100 करोड़ यानी 100 करोड़ आप नेताओं को रिश्वत और 192.8 करोड़ जो है इंडो स्पिरिट का लाभ शामिल है। कविता ने अपनी भूमिका छिपाने के लिए डिजिटल जो सबूत थे, डिजिटल जो एविडेंस थे, उसके साथ छेड़छाड़ की और उन्हें नष्ट किया। कविता ने अपने मोबाइल फोन के जो है जितने भी सबूत थे, सामग्री थी, उन्हें नष्ट कर दी। के कविता ने विजय नायर, जो aam aadmi party शीर्ष नेताओं की तरफ से काम कर रहा था, उसके माध्यम से दक्षिण समूह के सदस्यों और आप नेताओं के साथ 1100 करोड़ रुपए के रिश्वत देने और अनुचित लाभ प्राप्त करने की साजिश रची। कविता ने साजिश और इंडो स्पिरिट के गठन के माध्यम से 192.8 करोड़ रुपए के पीओसी के निर्माण, अधिग्रहण और उपभोग जो है उपयोग में भाग लिया। यह रकम रिश्वत की साजिश और रिश्वत के भुगतान के बदले दी गई थी। इंडो स्पिरिट को एक वास्तविक व्यावसायिक इकाई के रूप में दिखाकर 192.8 करोड़ रुपए के पीओसी को हासिल करके वह इस पीओसी को एक वैध व्यवसाय से वास्तविक लाभ के रूप में पेश करने में शामिल है। के कविता ने अपने सहयोगी अभिषेक बो जो है बोइनपल्ली के नाम पर मेसर्स इंडो स्पिरिट से 5.5 करोड़ रुपए का पीओसी यानी प्रोसीड ऑफ क्राइम भी प्राप्त किया। के कविता ने सरकारी अधिकारियों को उनके बिचौलियों के माध्यम से रिश्वत देकर 100 करोड़ रुपए के पीओसी के क्रिमिनल जो है जो है क्रिएशनल में भाग लिया। के कविता ने फिर इस पीओसी को सरकारी अधिकारियों को हस्तांतरित करने में भाग लिया। के कविता ने इस घोटाले में अपनी भूमिका और संलिप्तता को छुपाने के लिए डिजिटल सबूतों पर भी हाथ फेरा और डिजिटल सबूतों को भी सक्रिय रूप से नष्ट करने का काम जो है किया है। यही नहीं, के कविता ने अपने मोबाइल फोन के जो सबूत है उनको भी मिटा दिया। के कविता ने जांच के लिए 9 फोन पेश किए और यह फोन फॉर्मेट किए गए थे, यानी 9 फोन जो पेश किए गए थे, 9 के 9 फोन फॉर्मेट किए गए थे और इनमें कोई डेटा नहीं था। के कविता ने टाल मटोल किया और उन फॉर्मेट किए गए फोन के लिए किसी भी तरीके का कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया, क्योंकि जब उनसे सवाल पूछे गए तो वो इसे घुमा घुमा कर जवाब देती रही और स्पष्ट तौर पर कोई स्पष्टीकरण नहीं दे सकी, जिसके बाद उनके ऊपर शक बन गया। आपको बता दें कि शराब नीति घोटाले और इससे जुड़े सैकड़ों करोड़ रुपए के लेन देन में धन संशोधन के मामले पर ED ने तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी के कविता को 15 मार्च को हैदराबाद से गिरफ्तार किया था और उसके बाद कई बार कई मौके पर कभी हेल्थ यानी स्वास्थ्य के आधार पर छुट्टी वो चाह रही थी, ये जमानत मिल जाए उन्हें। फिर उन्होंने अपने बेटे के एग्जाम को भी हथियार बनाया और उस वक्त भी दलीलें पेश की गई कोर्ट में कि इनके बेटे का एग्जाम है और उनके बेटे जो है इनसे मॉरल सपोर्ट चाहते हैं, और उस आधार पर भी वो चाह रही थी कि जमानत मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। इसके बाद कई अन्य मुद्दे भी उठाए गए, सुरक्षा का मामला भी उठाया गया, लेकिन उस आधार पर भी उन्हें जमानत नहीं मिली। तो बैक टू बैक कई सारे मुद्दे उठाए गए जिन मुद्दों के आधार पर उन्हें जमानत मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और अब एक बार फिर से Delhi शराब घोटाले का मामला अब लंबे समय से चल रहा है। अगर आप देखेंगे 15 मार्च को गिरफ्तार किया गया था और ऐसे में काफी समय उन्हें भी जेल में हो चुका है और इस मामले में अब उन्हें किसी तरीके की कोई राहत नहीं मिल रही है। उल्टा उनकी जो जमानत याचिका है या तो खारिज हो जाती है या फिर उस पर कोई अगर आप कहेंगे कि एक जिस तरीके का वो चाहते हैं कि एक रिएक्शन आए या जिस तरीके का फैसला चाहता है वैसा नहीं मिल पाता है। और उल्टा उनकी जो जुडिशियल कस्टडी है, उनकी जो अगर आप कहेंगे कि जो जो कस्टडी है वो लगातार बढ़ती रहती है। और यही कारण है कि के कविता के लिए शराब घोटाला मामला गले की फांस बनता नजर आ रहा है। आज की अगर हम बात कर ले तो आज सात जून है और अब उनकी जुडिशियल कस्टडी काफ़ी लंबे वक्त के लिए बढ़ा दी गई है। जून 21 तक के लिए उनकी जुडिशियल कस्टडी को फिर से बढ़ा दिया गया है। और अगर आप देखेंगे कि इस जून जो है अगर आप कहेंगे जुडिशियल कस्टडी जो है इनकी बढ़ाई गई है जून 21 तक के लिए, और जो कोर्ट में चार्जशीट दायर की गई सीबीआई के द्वारा के कविता की, उसको अब कंसिडरेशन के लिए रखा गया है छः जून सॉरी पैच और उसको अब कंसिडरेशन के लिए रखा गया है 6 जुलाई तक के लिए। तो साफ तौर पर किस Delhi शराब घोटाले मामले में के कविता की मुश्किलें निरंतर बढ़ती जा रही है। कह रहे थे कोई घोटाला नहीं हुआ, एक पैसे का लेन देन नहीं हुआ, लेकिन इस घोटाले में जो लोग भी जेल की सलाखों के पीछे गए, चाहे वो मनीष सिसोदिया हो या Arvind Kejriwal हो या के कविता हो, वो किसी को भी कोर्ट से राहत नहीं मिल रही है। उल्टा सभी को लंबा समय सिर्फ और सिर्फ जेल में बिताना पड़ रहा है। तो ऐसे में हमने आपको जो ये पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि यह पूरा मामला क्या है, किस तरीके से जो है इस मामले पर प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। अब आपको बता दें कि के कविता को लेकर जो है उनकी टीम और जो उनके लोग हैं उनका कहना है कि आराम नहीं मिल रहा है, राहत मिलनी चाहिए थी। लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग जो इस मामले से जुड़े हैं, जो वाकिफ़ है, उनका ये कहना है कि के कविता भी और लंबे समय तक जेल में ही बंद रहेंगी। बीआरएस के जो है नेता के कविता के खिलाफ चार्जशीट दायर की गई, सीबीआई ने भी चार्जशीट दाखिल की थी, ED ने भी चार्जशीट दाखिल की थी और इस चार्जशीट में काफ़ी कुछ बड़े बयान, काफ़ी कुछ बड़े खुलासे हुए हैं जिसके बारे में हमने आपको जो जानकारी दी है। ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या है और अब इस मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।